हलो दोश्तों आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस वीडियो का जो टॉपिक है साथ हूँ वह है कि आपको ITI करना अच्छा रहेगा पॉलिटेक्निंग है बीटेक आपको क्या करना चाहिए तो हला कि हम हमारे चैनल के मात्यम से तो प्लेज इस वीडियो में आपको पूरी जानकारे मिलेगी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने और हमसे जुड़े रहें तो आईए हम देखते हैं सबसे पहले साथ हूँ अगर आप पास होते हैं बीटेक में तो आपको जो सर्टिफिकेट मिलेगा वह ड इसके बाद पौली टखनिक की बात करें साथ हूँ पौली टेकनिक में भी आपका तीन वर्सका हो जाता है हो तो तीन वर्सका होगा अगर आप जो है iti से admission ले रहे हैं आई αइय करने के बाद तो भी आपका दो साल का पड़ेगा अगर आप इंटर में आपका Phygis कमिस्टी महत है तब भी आपकी पॉली टेक्निक जो है दो साल की पड़ेगी क्योंalnız अगर आप हैजओ स्कुल से admission आगे बात करते हैं आप क्या योग्यता होनी चाहिए तो साथियों आपको बीटेक करने के लिए योग्यता जो होनी चाहिए इंटर पास होनी चाहिए फिजिक्स कमेश्ट्री महिद के साथ और बीटेक के लिए आपको डिपलोमा भी पास होना चाहिए ताकि लेटरल इंटरी हैं इसके बादाद अगर आपकर तक तक sarà को पर छोटेग्ड़ में प्रेश कशम करने के लिए हम आपको बता कि तबुदा कर समक्राइए कुर्वेट होते हुआ श्रीमें 10 सर्व वेरे में चोटे हैं आई-टिए में आपका पांच जार से लेके पाचीज़ हजार तक पड़ता है इसके बाद हम आपको बता देंसे आपको क्या वरीतल दी जएगा आपको क्या क्या कौन साट मिलतي है तो अगर आप B.TEC करते हैं, तो आपको 선생님 की post मिलती है आई जेंज़िनियर, अगर आप bullytechnic करते हैं, तो आपको junior engineer अगर आप आप Bora करते हैं, तो आपको worker मिलता है आप कहीं भी company में जाएंगे तो worker के रूप में जाएंगे अगर आप bullytechnic करके जाएंगे, junior engineer अगर आप B-Tech करके जाएंगे तो आपको इंगीनिय की पोस्ट मिलते हैं इसके बाद आप आते हैं सबसे महतुपूर टॉपिक की सेलरी आपकी क्यार रहेगी तो साथ ही जो सेलरी की अगर हम बात करें तो आपको जो सेलरी मिलेगी बीटेक करने के बाद 25 से 50,000 तक मिलेगी उसके बाद आपका आई टी आई से 10 से 25,000 तक बहुत मैक्सिमा मिल पाती है अगर आपका कहीं गौश्ट से ज्यादा मिल सकती है नहीं तो पचीज से कम ही मिलती है तो इसके बाद आईए हम आगे जान लेते हैं तो अब हम बात करेंगे कि ग्रोथ में क्या ह प्रकार से ग्रोथ होगा उसके बाद आप ब्रकार से बाड़ा अिटिक के बाद आप एक कर सकते हैं और भीए ंख कर सकते हैं कि कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं तो अगर आपके परिवारी किस्तिती सही है तो आपको इंटर करके सीधे बीटिक करना चाहिए अगर आप अबरेज मेडियम परिवार फैमिली से हैं तो आपको सीधे पॉलि टेकिनिक करने चाहिए. ग्वर्णमेंट ढूल। अगर आप बहुत लॉवर्ध से हैं, तो आपको साथ हूं आइटि हाई करना चाहिए और इन सब को करने के बाद आपको क्या करना चाहिए, इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है आप चाहे तो इसे देख सकते हैं चैनल के प्लेइलिस्ट वे जाके अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के पास ज्यादा से ज्यादा सेर करें ताकि उसे भी अच्छा लगे फिर मिलंगे हम अगली वीडियो